नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है VILLAGE KADHAAI channel में। यदि आप हमारे चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। तो आज हम बनाने वाले हैं मसाला papad, वो भी chawal का बनाएंगे और बहुत ही स्वादिष्ट बनता है। तो chawal के बहुत सारी रेसिपी बनाई जाती है papad में और कुडलई भी बनाई जाती है। तो जो ये papad हम बनाने वाले हैं वो थोड़ा सा कुडलई papad है और मसाला papad है। तो chawal को लेने के लिए हम यहाँ आ गए हैं स्टोर रूम में। तो यहाँ पे मैंने chawal रखा हुआ है। तो ये वाला जो chawal है ये नया वाला chawal है, यानी जब धान तैयार होता है तो तुरंत जो दराया जाता है chawal, वही वाला chawal है। यदि आप पुराना chawal ले रहे हैं तो उसको हल्का सा दरदरा सा कूट लीजिएगा या पीस लीजिएगा, तभी उसका ये वाला papad बनाइएगा। तो मैं दो गिलास बस यहाँ पे papad बनाने के लिए chawal ले रही हूँ। तो यहाँ पे हमने जो chawal ले रखा है उससे जो छोटा सा गिलास ले रखा है उसी से नाप करके हम दो गिलास chawal ले लिए हैं। अब चलते हैं बनाते हैं रेसिपी। तो ये देखिए जो हमने गिलास ले रखा है इसी गिलास से मैंने दो गिलास chawal लिया हुआ है। आप कोई भी नाप का, चाहे कटोरी ले लीजिए या कोई भी चीज़ लीजिए, नाप जो है बराबर होना चाहिए। तो ये जो chawal है, पुराने वाले chawal यदि आप लीजिएगा तो उसको चार घंटे पहले ही भिगो दीजिएगा, लेकिन ये नया chawal है तो इसको भिगोने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है। तो यहाँ हमने कुकर चढ़ा दिया है चूल्हे पर और ये जो गिलास ले रखा है, एक गिलास यदि chawal है तो आपको सात गिलास इसमें पानी डालना है। तो मेजरमेंट बहुत ही बढ़िया होना चाहिए, नहीं तो आपका जो papad है वो अच्छा नहीं बनेगा। तो यहाँ पे मैंने दो गिलास chawal लिया है तो चौदह गिलास हम यहाँ पे पानी डालेंगे कुकर में। तो आपने जिस बर्तन से chawal लिया हुआ है, चाहे कटोरी ले लीजिए चाहे ग्लास ले लीजिए, उसी बर्तन से ही आपको इसमें पानी डालना है। तो यहाँ पे मैं एक गिलास chawal के लिए सात गिलास पानी डाल रही हूँ, तो उसी हिसाब से आप डाल लीजिएगा। तो यहाँ चूल्हे में हमने आग को जला लिया है। तो ये देखिए जो कुकर में पानी है उसको अच्छे से गर्म होने देंगे। जब पानी हमारा अच्छे से गर्म हो जाएगा तभी हम इसमें chawal डालेंगे। तो अब हम इसको ढक देते हैं और पानी को बहुत अच्छे से गर्म होने देंगे। तो ये देखिए पानी बहुत अच्छे से गर्म हो चुका है। तो हमने यहाँ पे अजवाइन ले रखा है, जीरा ले रखा है, इसको हम डाल देंगे। इससे टेस्ट papad का बहुत अच्छा आता है, ज़रूर डालिएगा। और यहाँ पे हमने थोड़ी सी हल्दी और ये तीखी वाली लाल मिर्च ले रखी है और यहाँ पे अमचूर पाउडर, काला नमक, ये भी हम इसमें डाल देंगे। अब हम इसमें डाल देंगे स्वाद के अनुसार नमक। तो नमक यहाँ पे हम डाल देंगे थोड़ा सा ज़्यादा, क्योंकि chawal है तो chawal में नमक थोड़ा सा ज़्यादा ही लगता है, तो थोड़ा सा ज़्यादा डाल देंगे और डालने के बाद अच्छे से मिला देंगे। तो यहाँ अच्छे से मिला लेने के बाद इसको हम फिर से ढक देंगे और इसको अच्छे से खोलने देंगे पानी को। तो हम मसाला papad बनाने वाले हैं, तो उसके लिए देखिए हमने हरी मिर्च ले रखी है और लहसुन ले रखा है ढेर सारा। तो इसको हम यहाँ पे सिलबट्टे पे रख करके दरदरा सा पीस करके तैयार करेंगे। तो इसको हमें बारीक एकदम नहीं पीसना है, महीन सा, इसको हमें दरदरा ही रखना है। तो लहसुन यदि आप नहीं खाते हैं तो बिल्कुल मत डालिएगा।
तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने इसको कितना दरदरा सा यहाँ पे पीसा हुआ है। इसी तरह से पीस करके आपको पेस्ट तैयार करना है। तो हमने यहाँ पे लहसुन और मिर्च को पीस लिया है, तो इसको हम उठा लेते हैं। तो ये देखिए ढक्कन हटाकर देखते हैं, पानी में बहुत अच्छे से उबाल आने लगा है। इसी टाइम पे हमें ये चावल डालने हैं। तो चावल को मैंने बहुत अच्छे से धो करके साफ़ कर लिया था, सारे चावल हम डाल देंगे। तो हमने यहाँ पे दो गिलास चावल लिए हुए थे। यदि आप पुराना चावल ले रखे हैं तो उसको चार घंटे पहले ज़रूर भिगोइएगा, नहीं तो वो अच्छे से यहाँ पे पक करके तैयार नहीं होगा। यहाँ नया चावल है तो वो बहुत जल्दी पक करके तैयार हो जाता है। तो इसको हम चावल को डाल लेने के बाद इसको अच्छे से मिला देंगे सारी चीज़ों में। तो अब हम कुकर में ढक्कन लगा देंगे और तीन से चार सीटी हम यहाँ पे लगाएंगे। तो ये देखिए कुकर में सीटी भी लग रही है बहुत अच्छे से, और यहाँ पे मैंने चार सीटी यहाँ पे लगाई हुई है। तो कुकर में हमने चार सीटी लगा करके इसको नीचे उतार दिया था और ठंडा होने दिया है। आपको चावल दिखा देते हैं। ये देखिए बहुत अच्छे से पक करके तैयार हुआ है। और कलछुल की सहायता से इसको हम थोड़ा सा घोट देंगे इस तरह से चला करके। और यहाँ पे लहसुन और मिर्च का जो पेस्ट तैयार किया था इसको डाल देंगे और बहुत अच्छे से इसको मिला देना है। तो यहाँ लहसुन और मिर्च को हम बहुत अच्छे से इसमें मिला देंगे चावल में। तो अब हम इसमें डाल देंगे धनिया की पत्ती। तो धनिया की पत्ती हम यहाँ पे ढेर सारा डालेंगे, बिल्कुल बारीक काट करके, और डाल करके इसको बहुत अच्छे से हमें मिला देना है। तो सारी चीज़ों को मिला लेने के बाद चलते हैं छत पर और वहाँ पे फैलाते हैं पापड़ को। तो हमने यहाँ पे तेल ले रखा है और एक यहाँ पे छोटा सा प्लास्टिक ले रखा है, उसके ऊपर हम यहाँ पे सरसों का तेल लगा देंगे। तो ये देखिए ज़रूरत पड़ने के लिए हमने एक और यहाँ पे प्लास्टिक ले रखा है, उस पर भी सरसों का तेल लगा देंगे। तो यहाँ एक कटोरी ले रखी है, उसमें हम ये जो चावल का पेस्ट है उसको हम निकाल लेंगे और उसको थोड़ा ठंडा होने देंगे। हमने एक यहाँ पे बड़ी सी प्लास्टिक फैला रखी है, उसके ऊपर भी हम यहाँ पे सरसों का तेल हल्का हल्का लगा देंगे, ताकि जब हम यहाँ पे पापड़ फैलाएं तो वो बाद में आसानी से यहाँ पे चिपके नहीं, उखड़ जाए। तो अब हमने जो बड़ी सी प्लास्टिक यहाँ पे फैला के रखी हुई है उसके ऊपर हम यहाँ पे चावल का पेस्ट रखेंगे और जो छोटी वाली प्लास्टिक पे तेल लगा कर रखा था उसको रखेंगे। और एक चौके से या कोई भी आप यहाँ पे प्लेट ले लीजिए, उससे दबा दीजिए हल्का सा, और इस तरह से यहाँ पे प्लास्टिक को उठा लीजिए धीरे से। बहुत अच्छे से यहाँ पे पापड़ बन करके इस तरह से तैयार हो जाएगा। तो इसी तरह से हम यहाँ पे चावल का पेस्ट रखते जाएंगे और ऊपर से छोटा वाला प्लास्टिक रख करके यहाँ पे जो हमने चौका ले रखा है उसको यहाँ पे दबा देंगे तो ये आसानी से फैल जाता है। ये देखिए बहुत अच्छे से। और ये देखिए पापड़ बन करके तैयार हो गया है। अब हम यहाँ पे जो छोटी वाली प्लास्टिक है उसको धीरे से उठा लेंगे। यहाँ पे याद रखिएगा चावल का जो पेस्ट है वो ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए। इसी तरह से हम पेस्ट रखते जाएंगे और ये जो प्लास्टिक है उसके ऊपर रख करके यहाँ पे इसको इस तरह से दबा देंगे तो बहुत अच्छे से धीरे से हम प्लास्टिक को उठा लेंगे और बहुत आसानी से ये पापड़ बन करके तैयार हो जाते हैं। तो इसी तरह से हम सारे पापड़ बना करके तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए हमने बहुत सारे पापड़ बना करके अपने यहाँ पे तैयार कर लिए हैं। यहाँ पे हमारी बेटी भी थोड़ा सा हेल्प कर रही है। तो बहुत जल्दी ये पापड़ बन करके तैयार हो जाते हैं। आप इस तरह से हाथों से भी इसको फैला सकते हैं। अब ये पापड़ आप जब भी बनाइएगा धूप में बनाइएगा तो बहुत जल्दी सूख करके तैयार हो जाते हैं। तो अब ये सूख जाने दीजिए, तो आपको दिखाते हैं हम। तो ये देखिए यहाँ पे हमने पापड़ को बहुत अच्छे से सुखा लिया है। ये देखिए बहुत ही अच्छे से इसमें आवाज़ आप देखिए काफ़ी अच्छे से एकदम कड़क सूख करके तैयार हुआ है। तो चलिए पापड़ को तलकर दिखाते हैं। तो यहाँ चूल्हे पे हमने कढ़ाई रख दी है, इसमें डालेंगे सरसों का तेल और इसे गर्म कर लेते हैं। यहाँ मैं पापड़ सरसों के तेल में बना रही हूँ, आपको जो भी तेल खाते हैं उसमें आप पापड़ को छान सकते हैं। तो ये देखिए तेल बहुत अच्छे से गर्म हो चुका है। अब हम इसमें डाल देते हैं पापड़। तो तेल बहुत अच्छा गर्म होना चाहिए तभी आपके पापड़ अच्छे से फूल करके तैयार होंगे। तो ये देखिए बहुत ही अच्छे से ये पापड़ तल करके तैयार होते हैं और काफ़ी स्वादिष्ट हैं। आप ज़रूर ट्राई करिएगा इसको। और इसको बनाना बहुत ही आसान है, आप बहुत जल्दी बना करके इसको तैयार कर सकते हैं। तो ये देखिए तेल बहुत अच्छे से गर्म होना चाहिए तभी पापड़ डालिएगा। ये देखिए बहुत अच्छे से इसको बस हिलाते रहिए, काफ़ी अच्छे से फूल करके ये पापड़ तैयार हो जाएगा। तो यहाँ पे मैं पाँच छः पापड़ तल करके तैयार करूँगी। ये देखिए मैंने काफ़ी सारे पापड़ तल करके तैयार किए हैं। तो आपको तोड़कर दिखाती हूँ। ये देखिए इसकी आवाज़ सुनिए। तो जैसे ही त्यौहार नज़दीक आने लगे तो आप ये सारी चीज़ें बना करके तैयार कर लीजिए। तो इस तरह से जब आप चावल का पापड़ बनाएंगे खाने में भी टेस्टी लगता है और बच्चों को तो बहुत ही पसंद आता है। तो हमारी रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो के साथ। धन्यवाद।